नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे पसमांदा मुस्लिम के बारे में। पसमांदा मुस्लिम को आजकल bjp रिझाने में लगी हुई है। Modi जी और RSS पसमांदा मुस्लिम नेताओं से मिलना भी शुरू कर दिया है और बार-बार Modi जी भाजपा कार्यकर्ताओं से देश में जो पसमांदा मुस्लिम है उनके करीब लाने की बात कर रहे हैं। लेकिन हर कोई जानता है कि bjp मुसलमानों के प्रति क्या सोचती है, bjp की क्या आइडियोलॉजी रही है, हर कोई जानता है। भाजपा और RSS दोनों एक कट्टर हिंदू के तौर पर माने जाते हैं और मुसलमान के खिलाफ लगातार जो बयानबाजी करते हैं वो दर्शाता है कि bjp का राजनीतिक आइडियोलॉजी हिंदू मुसलमान को बांट करके सत्ता हासिल करने की रही है। लेकिन अचानक Modi जी की, bjp की, RSS की हृदय परिवर्तन कैसे हो गई है, ये थोड़ा विचित्र है। अब देश के 80% मुसलमानों से प्यार दिखाने लगे है bjp, वो भी पसमांदा मुसलमान से। देश में टोटल मुसलमानों में जितनी संख्या है भारत में, उसमें 80% पसमांदा मुसलमान हैं। इस वीडियो में हम पसमांदा मुस्लिम के बारे में डिटेल में हम बात करेंगे। हमारे देश में जितने भी मुसलमान हैं उसे तीन कैटेगरी में बांटा गया है, इस पर हम आएंगे एक एक करके। लेकिन अभी हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों कि आखिर bjp Modi जी मुसलमानों के इतने करीब क्यों हो रहे हैं। इसका सीधा सा मतलब है, सीधा सा जवाब है 2024 में होने वाले लोकसभा Election. जी, आज से लगभग 400 दिन और शेष रह गए हैं, यानी कि 2023 को जो पार्टी जनता को रिझाने में कामयाब हो जाएगी वो पार्टी जीत जाएगी। कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा के जरिए राहुल गांधी की छवि को चमकाने में लगी हुई है और इस भारत जोड़ो यात्रा में कांग्रेस की एक जो छवि रही है मुसलमानों की ओर झुकने की, भारत जोड़ो यात्रा के जरिए राहुल गांधी मंदिर भी जा रहे हैं, गुरुद्वारा भी जा रहे हैं, चर्च भी, कई बाबाओं से भी मिले हैं, सनातन धर्मियों से। इस तरह कांग्रेस पार्टी अब अपने आप को सेकुलर कहें या हिंदू बहुसंख्यक के करीब आने की कोशिश कर रही है। बाकी अलग-अलग राज्यों में रीजनल पार्टियां है जो bjp को कुछ मुद्दे पर घेरने में लगी हुई है। जो बेसिक मुद्दा है बेरोजगारी, महंगाई, नीतीश कुमार विपक्ष को एकजुट करने की बात कर रहे हैं, हालांकि कितना सफल होंगे वो तो वक्त बताएगा। उधर केजरीवाल भी है जो नोट पर गांधी के साथ लक्ष्मी जी की फोटो छापने की बात कर रहे हैं। यानी बहुसंख्यक हिंदू की ओर सभी पार्टियां अब थोड़ी झुकी हुई नजर आ रही है, जो bjp के लिए खतरे की घंटी हो सकती है। ये बात bjp खुद समझ रही है। दूसरी बात, bjp के पास जो बेसिक मुद्दे हैं वो सभी मुद्दे लगभग खत्म हो गए हैं, चाहे वह राम मंदिर का मुद्दा हो, चाहे वह धारा 370 हटने के बाद मुद्दा हो, राष्ट्रवाद, चाइना बार बार बॉर्डर पर पंगा खड़ा करता रहता है, चाहे वह आतंकवाद हो, पाकिस्तान से आतंकवाद आना अभी भी जारी है, बंद नहीं हुआ है, मतलब आतंकवाद भी खत्म नहीं हुआ। बाकी जो किया है वो सक्सेस नहीं हुई, चाहे वह नोटबंदी हो, काला धन वापस लाने की बात हो, दो करोड़ रोजगार देने की बातें हो, चाहे भारत को विश्व गुरु बनाने की हो, ये सब कहीं ना कहीं फेल नजर आ रहे हैं और bjp अब अपने भाषणों में इन सब मुद्दों को उठाती भी नहीं है। तो bjp के पास अब मुद्दे की कमी है, लेकिन आप जानते हैं कि bjp हमेशा Election मोड में रहती है। Modi और शाह की जोड़ी Election जीतने के समीकरण बनाने में ना माहिर खिलाड़ी है। लोकसभा और विधानसभा में bjp की एक भी मुसलमान सांसद नहीं है, इसे लेकर के भी पार्टी के खासी आलोचना होती रहती है। इसलिए bjp ने अब पसमांदा मुस्लिम को रिझाना शुरू कर दिया है। अब ये पसमांदा बार-बार ये वर्ड आ रहा है, आपको शायद समझ में नहीं आ रहा होगा ये कौन लोग हैं, इस पे हम बात करेंगे। आप जानते हैं, फिर भी हम बता देते हैं पस-, पसमांदा है क्या। एक फारसी शब्द है जिसका अर्थ होता है पीछे छूटे हुए, यानी कि पिछड़ा, और इसका उपयोग मुसलमानों के बीच दबे हुए वर्गों का वर्णन करने के लिए किया जाता है। पसमांदा भारत के मुसलमानों में लगभग 80 से 85% आबादी है, बहुत बड़ी आबादी है, जिस पर bjp की नज़र है। पसमांदा मुसलमान को समझाने के लिए, समझने के लिए आपको मुसलमानों के वर्गीकरण को समझना होगा। भारत में तीन वर्गों में मुसलमान बटे हुए हैं, एक अशराफ, दूसरा अजलाफ और तीसरा अरजाल। अशराफ में पावरफुल जातियां आती है, जैसे हिंदू में फॉरवर्ड होते हैं, उसी तरीके से जो मतलब आर्थिक और सामाजिक तौर पर, शैक्षिक तौर पर संपन्न होते हैं, उन्हें खास कर सामाजिक तौर पर कोई दिक्कत नहीं करता है। ये लोग संपन्न होते हैं, इन्हें किसी प्रकार के भेदभाव का सामना नहीं करना पड़ता है, इनमें यानी कि अशराफ में आते हैं। सैयद, इसमें पठान, मुगल, शेख और मिर्जा। सैयद, पठान, मुगल, शेख और मिर्जा, ये सभी जो है वह अशराफ में आते हैं। दूसरे हैं अल अजलाफ है, ये मध्य वर्ग कहलाते हैं। अजलाफ में वे जातियाँ आती है जो अपने पेशे के जरिए जानी जाती है, जैसे धोबी है, नाई, रंगरेज, धुनिया, अंसारी, बुनकर, फकीर, गुजर, राइन। ये मोटे तौर पर समझिए तो ये ओबीसी जातियों में आते हैं, ओबीसी वर्ग में आते हैं। और फिर तीसरा आता है अरजाल, यानी कि इसमें सामाजिक और आर्थिक तौर पर जो दबले दबे कुचले लोग होते हैं, जो कमजोर जातियां शामिल है, जैसे कि हिंदू में होते हैं क्षुद्र, उसी तरीके से अरजाल में शामिल है जातियां जैसे साफ सफाई, बाल काटने वाले होते हैं, चप्पल जूता मोची सिलने वाले होते हैं, चमड़े से जुड़े काम करते हैं और ये सामाजिक और आर्थिक तौर पर, शैक्षिक तौर पर भी काफ़ी पिछड़े हुए होते हैं। इन्हें आज भी हे दृष्टि से देखा जाता है। तो ये सब जातियां जो है वह पसमांदा कहलाते हैं। यही जाति जो है वह पसमांदा कहलाते हैं, जो दबे कुचले होते हैं। और मुसलमानों में सबसे पिछड़े लोग दलित और आदिवासी मुस्लिम समुदाय के लोग जो अराजल के अंतर्गत छोटे जाति में आते हैं, उन्हें पसमांदा कहा जाता है। मतलब जो दलित आते हैं, जिसको हम अराजल डिवाइड तीन पार्ट में किए हैं, तो अरजाल कहते हैं, अरजाल कहते हैं, और उसी को हम पसमांदा कहा जाता है। पसमांदा जो है ना, चर्चा में तब आया जब उन्नीस सौ अंठानवे में राज्यसभा के पूर्व सांसद अली अनवर अंसारी ने पसमांदा मुस्लिम महाज की स्थापना की थी। उसके बाद से उन्नीस सौ अंठानवे में, उसके बाद से पसमांदा मुस्लिमों पर ज़्यादा चर्चा शुरू हुई थी उन्नीस सौ अंठानवे से। पसमांदा की समस्या यह है कि जिस प्रकार हिंदू में पिछड़े हैं या दलित को संविधान में अलग अलग जैसे अधिकार दिए गए हैं, ओबीसी से ज़्यादा फायदा किसको मिलता है, दलितों को दिया जाता है, लेकिन मुसलमानों में पसमांदा यानी कि दलित को ओबीसी में ही शामिल किया गया है। ये लोग दलित का दर्जा चाहते हैं जिससे इन्हें ज़्यादा फायदा हो, आरक्षण मिल सके। अभी इन्हें ओबीसी वाला आरक्षण ही मिलता है। अब सारी लड़ाई जो है इसी बात की है कि मुसलमानों में भी दलित को उनका दर्जा दिया जाए ताकि उन्हें आरक्षण का लाभ मिल सके। जो सालों से यही मांग हो रही है, कई बार आंदोलन भी हुए, लेकिन आर्थिक नेताओं के द्वारा इस आंदोलन को गैर इस्लामी बता करके आंदोलन को आंदोलन को स्थगित कर दिया गया, विरोध करते हुए इसको रोक दिया गया। मतलब जो पसमांदा मुसलमान हैं उनको, उनके जो उच्च वर्ग के मुसलमान हैं उन्हें कहीं ना कहीं दबाने की कोशिश की और रोक दिया गया।
और 80 से 85 परसेंट जो है वह पसमांदा मुस्लिम आबादी है। ऐसे में राजनीतिक फायदे का लाभ इस तरह से bjp ले सकती है, उन्हें दर्जा दे सकती है। आप लोग जानते होंगे कि भारत में मुस्लिमों का एक बड़ा हिस्सा जो है धर्म परिवर्तन करके मुसलमान बने थे। इसमें बहुत सारे लोग जो है ना वह हिंदू धर्म के भेदभाव का शिकार होकर के वे लोग मुस्लिम धर्म अपना लिए थे। वे लोग मुस्लिम धर्म अपनाने के बाद भी उनकी जो समाज में जो छुआछूत और भेदभाव का जो प्रकोप था वो आज भी कम नहीं हुई है। ये सब धर्म परिवर्तन से भी दूर नहीं हुआ है, मुसलमानों में भी जो कन्वर्ट करके चले गए थे, यही लोग पसमांदा मुसलमान है। अब देखने वाली बात यह है कि bjp भारत के 80 परसेंट जो पसमांदा मुसलमान है उनको रिझा पाती है या नहीं। वैसे इतना आसान भी नहीं है। मुसलमानों में bjp के लिए इमेज क्या है उसे पार कर पाना बहुत ही कठिन काम है, लेकिन राजनीति है, कुछ भी हो सकता है। जैसे ही bjp Pasmanda नेताओं को सीट देना शुरू कर देगी, यानी कि लालच देगी, और ये लोकतंत्र है, संख्या बल इसमें काम आता है। तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि पसमांदा मुसलमान कौन लोग हैं और इन लोगों पर bjp की नज़र क्यों है। दोस्तों आप देख रहे थे new Bharat nb, मैं हूं नवीन। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, और वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। जय हिंद।